डियर स्टूडेंट्स, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे YouTube channel study with dular में। तो बच्चों, हमारे पास Class 8 NCERT का ये मैथ हमारे पास है, एक्सरसाइज 5.4 क्वेश्चन नंबर 6 है और इसमें कह रहा है find the length of the side of a square whose area is 441 metre square. एक स्क्वायर जिसका एरिया 441 है उसका साइड का लेंथ हमें निकालना है, साइड की लंबाई निकालना है। तो जैसे कि हम लोग जानते हैं कोई भी स्क्वायर जो होता है उसका सभी साइड जो होता है वो इक्वल होता है। ये अगर 5 सेंटीमीटर है तो ये भी 5 सेंटीमीटर है, जितना भी है चारों सेम होता है। तो यहाँ पे हमें निकालना है साइड। सबसे पहले स्क्वायर, एरिया ऑफ स्क्वायर हमें लिखना होगा। Area, area of square equal to हो जाएगा साइड, साइड इंटू साइड लिख सकते हैं या साइड पे हम स्क्वायर लगा सकते हैं। ये हो गया एरिया ऑफ स्क्वायर हमारे पास दिया हुआ है, क्या दिया हुआ है 441 इक्वल टू साइड स्क्वायर लिखा हुआ है, तो इसको हम फिर से रिपीट कर देते हैं साइड स्क्वायर। अब स्क्वायर हम जैसे साइड्स के ऊपर से स्क्वायर हटाएंगे तो इसमें रूट चढ़ जाएगा। 441 इक्वल टू सिर्फ हम साइड लिखेंगे इस बार, साइड, क्योंकि हम इस पे रूट चढ़ा चुके हैं। अब हमें इसको सॉल्व करना होगा, 441 का स्क्वायर रूट निकालना पड़ेगा डिवीजन मेथड द्वारा। तो हम यहाँ पे निकाल लेते हैं 441, इस पे बार लगा दिए और यहाँ पे 4 सबसे पहले जाएगा तो कौन से परफेक्ट स्क्वायर नंबर आएगा, तो इक्वल नंबर आ रहा है इसका 2 2 जा 4, 2 बार में जा रहा है 2 और इसके नीचे हम 4 लिख देंगे, माइनस कर देंगे, यहाँ तो 0 हो गया और ये 2 2 4 हो जाएगा, यहाँ 41 पेयर में ही उतरेगा 41। और यहाँ पे 4 में हम 1 से मल्टीप्लाई करेंगे, 41 1 जा 41, तो 1 बार में तो 41 आ ही रहा है, तो हम 1 बार में ले जाते हैं इसको, इसके नीचे आ जाएगा 41 और ये माइनस हो जाएगा, तो यहाँ पे माइनस कर देते हैं, ये पूरी तरह से कट जाएगा 21। इसका मतलब है 441 का स्क्वायर रूट नंबर हो गया 21। साइड, इधर साइड लिखें या इधर लिखें एक ही बात है, 21 इक्वल टू साइड या साइड इक्वल टू 21, हम इसको इस तरह से लिख सकते हैं, साइड इक्वल टू 21। मीटर में दिया हुआ है तो यहाँ पे मीटर हो जाएगा और ये इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया क्वेश्चन नंबर 6। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास क्वेश्चन नंबर 7 और इसमें कह रहा है in a right triangle A B C angle B equal to 90 degree. एक ट्रायंगल है ए बी सी नाम का और उसका बी एंगल जो है वो 90 डिग्री का है। तो फिर आगे इसमें क्वेश्चन ए पार्ट पे दिया हुआ है if A B 6 centimetre B C 8 centimetre find A C. तो जब तक हम इसका पिक्चर नहीं बनाएंगे तब तक समझ में नहीं आएगा। देखिए यहाँ पे हम एक पिक्चर बना लेते हैं, यहाँ से एक ये ले लेते हैं और इसको ड्रॉ करते हैं।
देखिए यहाँ पे हमने ड्रॉ कर दिया है, एक राइट एंगल है, इसमें हम इसका नाम दे देते हैं ए बी और ये हो गया सी, ठीक है। इसमें कह रहा है कि ये 90 डिग्री का है, बी जो है वो 90 डिग्री का है, इस तरह से हम सिंबल दे दिए, ये 90 डिग्री का है और ए बी जो है वो 6 सेंटीमीटर है, यहाँ पे ये ए बी 6 सेंटीमीटर है और बी सी जो है वो 8 सेंटीमीटर है, 8 सेंटीमीटर। अब हमें पूरी तरह समझ में आ रहा है। अब हमें ए सी निकालना है, तो ये जो है इसे हमें निकालना है। तो यहाँ पे हम लिखेंगे, हम ए को सॉल्व कर रहे हैं, इसे सॉल्व कर रहे हैं, यहाँ पे हो जाएगा ए सी निकालना है तो ए सी का फॉर्मूला होता है A C square equal to A B square plus B C square, ये हो गया। अब जो है हमारे पास ए सी निकालना है, तो हमारे पास क्या है, ए बी है, ए बी सिक्स सेंटीमीटर है तो सिक्स का स्क्वायर दे देंगे, प्लस बी सी एट है तो एट का स्क्वायर दे देंगे। फिर से हम ए सी लिखेंगे, ए सी स्क्वायर और इसमें सिक्स सिक्स जा थर्टी सिक्स हो गया, प्लस हो गया एट एट जा सिक्सटी फोर हो गया, एट का स्क्वायर सिक्सटी फोर। अब A C square equal to thirty six और सिक्सटी फोर को ऐड करेंगे तो हमें मिलेगा हंड्रेड। अब ए सी में से स्क्वायर को हम हटा देंगे, ए सी इक्वल टू तो हंड्रेड पे रूट चढ़ जाएगा, ये रूट चढ़ जाएगा। तो हंड्रेड का रूट, हंड्रेड हम लोग जानते हैं कि हंड्रेड का स्क्वायर रूट होता है ten, ten into ten equal to hundred होता है। तो यहाँ पे हंड्रेड हो जाएगा और यहाँ पे दिया हुआ है सेंटीमीटर में तो हंड्रेड सेंटीमीटर हो जाएगा। सॉरी, यहाँ पे A C equal to ten centimetre हो जाएगा, सेंटीमीटर में दिया है, हम यहाँ पे सेंटीमीटर लिख देंगे और यही इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं। पार्ट बी में यहाँ पे हम देख सकते हैं, ये कह रहा है if A C thirteen centimetre B C five centimetre find A B. अभी कंडीशन बदल दिया गया है, पिक्चर यही है ट्रायंगल का, लेकिन इसमें ए सी दिया हुआ है, ए सी थर्टीन सेंटीमीटर दिया हुआ है, ये जो है ये थर्टीन सेंटीमीटर हो गया और बी सी फाइव सेंटीमीटर, यहाँ पे फाइव सेंटीमीटर हो जाएगा। और हमें ए बी फाइंड करना है, मतलब इसको फाइंड करना है। ए बी का फॉर्मूला क्या होता है, हम सॉल्व कर रहे हैं बी नंबर को, तो यहाँ पे हो जाएगा ए बी, इसका फॉर्मूला जो होता है इसको आपको याद रखना है, A B square equal to A C square और यहाँ पे माइनस हो जाएगा, माइनस बी सी स्क्वायर।
यहाँ पे ध्यान देना, आपको एक चीज़ मैं बतला दे रहा हूँ। देखिए जब भी हमें ए सी निकालना रहेगा, ए सी ये चीज़ निकालना रहेगा तो हम ए बी और बी सी को प्लस करेंगे, लेकिन जब भी हमें बी सी या ए बी निकालना रहेगा तो ए सी से हम इन दोनों किसी, किसी को भी माइनस करेंगे, ए सी से हम माइनस करते हैं, ठीक है। अब यहाँ पे हमें ए बी निकालना है, फिर से हम लिखते हैं ए बी स्क्वायर और जो इसका वैल्यू दिया हुआ है उसको हम बैठा देते हैं इसमें। A B square equal to A C thirteen centimetre हो गया तो थर्टीन का स्क्वायर हो जाएगा माइनस बी सी फाइव का स्क्वायर हो जाएगा, ये हो गया। अब यहाँ पे फिर से हम ए बी का स्क्वायर लिखते हैं इक्वल टू थर्टीन का स्क्वायर होता है one sixty nine minus five five या ट्वेंटी फाइव हो गया। ए बी का square equal to one sixty nine से ट्वेंटी फाइव को माइनस करेंगे तो हमें मिलेगा वन फोर्टी फोर, और हमें पता है कि वन फोर्टी फोर ट्वेल्व का square number, perfect square number है, तो यहाँ पे ए बी में से हम स्क्वायर को हटा देंगे, ए बी इक्वल टू लिखेंगे, A B equal to root चढ़ जाएगा वन फोर्टी फोर में, और यहाँ पे ए बी इक्वल टू हो जाएगा ट्वेल्व सेंटीमीटर दिया हुआ है तो इस पर सेंटीमीटर हम लिख देंगे और यही इसका आंसर हो जाएगा। कंप्लीट हो गया question number seven. Next question लेते हैं।